नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर, Bihar की राजनीति में एक बड़ी उथल-पुथल की खबर आ रही है। BJP Bihar के तमाम वरिष्ठ लीडर दिल्ली में हैं, अध्यक्ष दिल्ली में है, तमाम जनरल सेक्रेटरी दिल्ली के BJP कार्यालय में मीटिंग चल रही है और बताया यह जा रहा है कि Bihar के Deputy Chief Minister Samrat Chowdhary का इस्तीफा लिया जाएगा। कई सारी कारणें बताई जा रही है। एक नया Deputy Chief Minister Bihar को मिलने वाला है और वो भारतीय जनता party का नहीं बल्कि JDU का होने जा रहा है। मतलब nitish kumar अब एक नया Deputy CM अपनी party से नियुक्त करने वाले हैं। भारतीय जनता party का एक Deputy CM होगा और दूसरा Deputy CM JDU से होने वाला है। कहने का मतलब यह है कि क्या केंद्र में समर्थन देने की कुछ शर्तों में क्या यह भी एक शर्त थी कि Deputy CM को बदलना पड़ेगा और JDU का अपना एक Deputy CM होगा? कई सारी चीजें हैं और कई सारी जानकारियां हैं, रिपोर्ट्स आ रही हैं, क्या खबरें आई है उसके ऊपर जरा ध्यान देते हैं। Bihar is likely to see the appointment of a new Deputy Chief Minister before the end of this month, as the Nitish Kumar-led Janata Dal United seeks to replace one of the two Deputy CMs with a leader from its own party. Currently, the two Deputy CMs, Vijay Sinha and Samrat Chowdhary, are both from JDU's alliance partner BJP. While Sinha belongs to Bhumihar community, Chowdhary is from the Koeri-Kurmi community. Sources in BJP and JDU indicate that these two, it is almost likely that Chowdhary will be replaced by the JDU leaders of Kumar's choosing. ये खबर आ रही है, BJP और JDU के लोग बता रहे हैं कि samrat Chowdhary का पत्ता कटने वाला है। क्यों होने वाला है ये आपको जानना जरूरी है। दरअसल nitish kumar बाकायदा इलाज के लिए लंदन जा रहे हैं। एक महीने वो लंदन में रहेंगे और वो चाहते हैं कि एक Deputy CM JDU का हो, जो उनके भरोसा का हो, और वो Deputy CM बनकर मुख्यमंत्री की भूमिका अदा करे।
कौन होगा वो डिप्टी सीएम, उसके बारे में भी जानकारी है। बहुत बड़े-बड़े नाम की चर्चा हो रही है, लेकिन किसको डिप्टी सीएम बनाने जा रहे हैं nitish kumar, उसके बारे में भी JDU के सोर्सेज बता रहे हैं, उसकी मैं जिक्र करूंगा। लेकिन सवाल यह है कि samrat chowdhary को क्यों निशाना पे लिया गया। samrat chowdhary अभी कुछ दिन पहले तक वो भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष भी थे और डिप्टी सीएम भी थे। पहले अध्यक्ष की कुर्सी गई और अब डिप्टी सीएम का ओहदा भी उनके हाथ से निकल रहा है। क्या अंदर खाने से खबर आ रही है? The removal of Samrat Choudhary, if it happens, will come as a double disappointment for him, as last month he was removed as the BJP state president prematurely. Chowdhary was removed despite having a warm relationship with the state in charge Vinod Tawde, who has swiftly emerged as one of the most influential leader in the current BJP. This, among other reasons, was attributed to Chowdhary's excessive casteist politics, which was repeatedly communicated to the central leadership by state leaders and other party well-wishers. Samrat Choudhary को इसलिए हटाया जा रहा है, पहली चीज कि बहुत ज्यादा वो कास्टिस्ट पॉलिटिक्स, एक लॉबी के हाथों वो कठपुतली की तरह वर्क कर रहे थे, एज ए प्रेसिडेंट भी और जब वो डिप्टी सीएम बने इसलिए भी। कार्य पार्टी कार्यकर्ताओं और पार्टी के लीडर्स के साथ उनके रिश्ते अच्छे नहीं थे और ये बात बार-बार BJP के जो Bihar के लीडर्स हैं वो केंद्रीय नेतृत्व को बताता आ रहा था कि samrat chowdhary वो ढंग से फंक्शन नहीं कर पा रहे हैं, पूरी पार्टी को एक साथ लेकर के नहीं जा पा रहे हैं। और इसका नतीजा ये भी आपने देखा कि कई जगहों पे भारतीय जनता पार्टी को लोकसभा में हार का सामना करना पड़ा। अब एक और जो सबसे बड़ी वजह है कि nitish kumar के साथ उनके रिश्ते अच्छे नहीं हैं। जब आपके रिश्ते अपने बॉस के साथ ही अच्छे नहीं होंगे तो फिर सरवाइव करना वैसे भी बड़ा मुश्किल हो जाता है। nitish kumar की जिद है कि samrat chowdhary को अब हटाया जाए। दो कारण, एक तो रिश्ते अच्छे नहीं हैं और दूसरा कारण उनको लंदन जाना है, लंदन जाना भी है या फिर ये एक बहाना है कि इलाज के लिए मैं जाऊंगा, एक महीने मुझे लंदन में रहना है, अपना इलाज करवाना है, तो Bihar में सरकार चलाने के लिए कोई मेरा अपना व्यक्ति होना चाहिए। ये अपना आदमी कौन होगा? कई सारे नाम हैं, उसको जरा एक एक करके जरा डिस्कस करते हैं कि कौन सबसे सूटेबल व्यक्ति है जिसे nitish kumar deputy CM बनाने जा रहे हैं। From the JDU, Kumar is likely to select retired bureaucrat Manish Verma, who was recently appointed as the National General Secretary of the party as the Deputy CM. Verma is very close to Nitish Kumar and comes from his district of Nalanda, and he belongs to the same Kurmi caste as Nitish Kumar. अब मनीष वर्मा का नाम आ रहा है, अचानक से उनको पदोन्नति दी गई, वो अभी आंख के तारे हैं nitish kumar के। तो मनीष वर्मा के साथ कई सारे प्लस पॉइंट हैं और टेक्निकली भी आप देखिए, एक Koeri-Kurmi community के samrat chowdhary को आप हटाएंगे तो रिप्लेसमेंट उन्हीं से ही हो सकता है। तो मनीष वर्मा उसमें भी फिट बैठते हैं, चहेते भी हैं, कास्ट कॉम्बिनेशन भी बन रहा है और वो नालंदा डिस्ट्रिक्ट के भी हैं, तो अपने इलाके के किसी व्यक्ति को वो बनाने जा रहे हैं। इनका रुतबा ठीक वैसा ही था जो रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है। Earlier RCP Singh, another retired bureaucrat who later turned rebel, was seen as the party's main mover and shaker during his proximity with to Kumar. RCP Singh की जो हैसियत थी कि ये लोग कहते थे कि nitish kumar आरसीपी सिंह के ही कथनानुसार चलते थे, वो उनके चाणक्य थे, लेकिन उन्होंने भी विद्रोह कर दिया मंत्री बनने के चक्कर में। तो अब उनकी जगह पे मनीष वर्मा तो एक पावरफुल लीडर है, nitish kumar के सलाहकार भी हैं, कॉन्फिडेंट भी हैं और उनकी जाति से भी आते हैं। तो ये सारे क्राइटेरिया में मनीष वर्मा का नाम सबसे आगे चल रहा है। लेकिन और कौन से नाम हैं जिनके ऊपर चर्चा हो रही है? Others who are in line for the post if Kumar decides not to go with Verma includes Water Resource and Parliamentary Affairs Minister Vijay Kumar Chaudhary and Bhagwan Singh Kushwaha, who is member of Legislative Council and has been a minister in the past. Chaudhary belongs to Bhumihar community and is counted as a person who has stayed loyal to Kumar for years without fail. तो विजय कुमार चौधरी साहब का भी नाम सबसे आगे है, लेकिन दिक्कत यह है कि ऑलरेडी जो दूसरे Deputy CM है वो भी भूमिहार है, तो दो दो भूमिहार अचानक से वो Deputy CM बनाना, वो कास्ट कॉम्बिनेशन में वो फिट नहीं बैठ पा रहा है। अगर Vijay Sinha को हटाया जाता है तब तो इनके चांसेस थे, लेकिन यहां पे samrat chowdhary को हटाने का फैसला हो रहा है, इसलिए इनके चांसेस थोड़े ब्लीक हैं, थोड़ा कम है। हालांकि इसमें कोई डाउट नहीं है कि nitish kumar के साथ वो शुरू से ही एक पिलर की तरह nitish kumar के साथ खड़े रहे हैं हर तरह के सिचुएशन में। लेकिन सवाल भारतीय जनता पार्टी का है, क्या केंद्र की सरकार में समर्थन पाने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने यह तय कर लिया है कि Bihar में अपने दम पे अकेले वो चुनाव नहीं लड़ना चाहती, nitish kumar के सहारे ही अगला विधानसभा का चुनाव लड़ने वाली है? कई सारे सवाल हैं, क्योंकि nitish kumar को लेकर कि nitish kumar को समर्थन देना चाहिए, नहीं देना चाहिए, वहां पर गठबंधन की सरकार होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, भारतीय जनता पार्टी में भी इसको लेकर के बहुत ही उहापोह है।
कई सारे BJP लीडर्स ये कहते हैं कि अगर nitish kumar के साथ हम चुनाव लड़ते हैं तो ये एक वॉकओवर हो जाएगा तेजस्वी यादव के लिए। तेजस्वी यादव को बड़ी आसानी से चुनाव में सफलता मिल सकती है अगर भारतीय जनता पार्टी nitish kumar के बैगेज को अपने साथ, बैगेज इसलिए कि nitish kumar अब वो nitish kumar नहीं है, nitish kumar अब वो nitish kumar नहीं है जो बहुत ही पॉपुलर हुआ करते थे, जिनके विकास के काम को लेकर लोगों को बड़ी आशाएं थी। लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन खराब हो रहा है, विकास नहीं है, नौकरियां नहीं है। हाँ, भले ही अभी प्रधानमंत्री मोदी ने कई सारी परियोजनाओं, बहुत सारा पैसा Bihar को तो दिया है, लेकिन इससे nitish kumar के क्रेडिबिलिटी, उनके पॉपुलैरिटी, उनके क्रेडेंशियल्स में कोई इजाफा या बढ़ोतरी नजर नहीं आई है अभी तक। लोग nitish kumar के प्रशासन से नाराज हैं और यही एक चिंता भारतीय जनता पार्टी की है। लेकिन केंद्रीय नेतृत्व भारतीय जनता पार्टी का वो ज्यादा इस चीज को लेकर के इच्छुक लग रहा है कि किसी तरीके से उनका जो JDU के द्वारा जो समर्थन मिला हुआ है केंद्र की सरकार, मतलब केंद्र की सरकार को स्टेबल रखना, ये भारतीय जनता पार्टी की प्रायोरिटी है। और शायद इसलिए nitish kumar के इस मांग से कि उनकी ही पार्टी का Deputy CM हो, इस पे शायद मुहर लग गई है। और यही वजह है कि इस वक्त जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी के Bihar के तमाम टॉप लीडर्स दिल्ली में केंद्रीय मंत्री और केंद्रीय नेतृत्व के साथ मिलके वो बैठक कर रहे हैं। अब बताया तो यही जा रहा है कि इस महीने के अंत तक samrat chowdhary की कुर्सी छिन जाएगी और Deputy CM के नाम पे मनीष वर्मा का नाम आ जाएगा। हमारी नजर इस खबर पे बनी रहेगी। आप देखते रहिए capital TV। हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।